लेकिन उसी एक ग्लास पानी को तीन-चार मिनट दीरे-दीरे पिएंगे तो ज्यादा लाए जाएगी पानी पीने का सबसे अच्छा तरीका बताएगा आजिन देज में कि एक सिंप पानी मुमे बरना फिर उसको घुमाना लेगा चारो तरव पिर पूरी लार उसमें मिक्स हो जाए फिर पीना फिर दो मिनट गेट करना फिर पानी को मुमे लेगा फिर गुमाना फिर पीना ये तरीका आधर शेह आईडिया ऐसे पानी पीना आप हो लेगे फाइदा, फाइदा सबसे बड़ा ये है कि बार बार लार अंगर जाए तो पेट का ऐसे आपने नूट्रल कर लिया जिनका ऐसे नूट्रल होता है उनको लाइफ में वात पित्तकफ तीनों नूट्रल रहते हैं तो रही नहीं सकते घट भी नहीं सकते और जिंदगी भर आप निरोंगी रह सकते हैं इतना पावर्फुल सूत्र है कि सिर्फ सर्थ पारी को गूट गूट करके पीना इस सूत्र पर बहुत एक्स्परिमेंट की और मेरे अदावाद दुनिया के बहुत सारे वग्यानिक के अमेरेकन इदम एक एक अमेरेकन इंसिटीटेूट ऑपकिन्स इसिटीटेट थे आरे साइकाए इस नहीं पिल्भुलोग सस्थ उनसे मेरा कर्प्यूटर के माध्यम से दोस्ती हो गया, इमेल के थूट, मैंने उनकी एक पर वेबसाइट पे प्लिप किया, तो दोनों साइटिस्ट दारे साल से एक ही एक्सपरिमेंट कर रहे हैं, दोनों नेफ्रोलोजिस्ट हैं, मने किपनी रोक के विशेश हैं, उनका ये एक्सपरिमेंट हैं कि पानी गता гट पियो तो क्या होता है, और पानी बूल-बूल पियो तो क्या होता हैं? 12 साल से वो एक ही काम में लगे 12 साल के बाद उन्होंने रिजर्ड दिया है और उसकी पूरी थीसिस तयार किया वो यह कहते हैं कि पादी जो गटागट पिये तो रोग ही रोग शरीर वो बोलते हैं सबसे जादा संभावना है appendicitis की दूसरी संभावना है प्रॉस्ट्रेट एनलार्जमेंट की वो कहते हैं कि यह प्रॉस्ट्रेट के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं appendicitis के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं यह सब मैक्सिमम उन लोगों को हैं जो गटागट पानी पीते हैं आ वकेते हैं कि जो घूट-गूट पाणी पी रहे हैं वो गूट पानी पी रहे हैं। वो क्यते हैं Frais on this, और वो केते हैं जिक भारत तो बहुत लखी है कि इस नियम का भारत को साड़े तीन हजार साल से ख्यान है креп यह तो अभी पता चला मारे साल के पानी भूट भूट पीनेंगे उनुनस होने हैं सबीन से प करना प्रूनने पानिके न के 10 और पंदर दिन के बाद, वो समय मरता इं गया, 13 महीने में उनको करना पड़ा, छो बाइने में करना पड़ा, और जो गटा कड पानी पीजे हैं, उनको हर दिन लिए हर दूसरे दिन डाईलीसिस फिलाई ढाई था, तो उन्होंने थीसिस तयार किया, वो थीसिस को उनोंने एक बहुत बड़ी मैगजीन आती है लेंसेट उसका नाम है लंदन से छपती है उसमें डिया हो थीसिस मैंने पढ़कर फिर उनको कॉंटेक किया कि आपको यह पता कैसे चला गूट गूट पानी पीने का तो उनने का कि हमको किसी इंडियन ने बताया था जो अमेरिका में रहता है और हमने उसको सीरियसली अब्सर्व करने के लिए ये किया था तो मैंने का हमारे भारत में तो साड़े तीन हजार साल पे ले ये पता उनने का हाँ हमें मायू में कि भायक वासी इसका पालन नहीं करते हैं इसका बहुत अपसूस है अब दोनों इसका परचार करने में लग गए है वोगे पानी को भूट भूट भी है तो किट्टी भी अच्छी रहेगी लीवर भी अच्छा रहेगा सब कुछ अच्छा है यूरिन की प्राब्लम हमारे घुजूर्गों को अकसर होती है रात में बार बार यूरिन जाना पर सकता है क्योंकि रिटेंशन के अबिसिटी कम हो जाती है यूरितरा की मुत्रविन जो रोग के रखता है पेशाब को वो कमजोर पर जाता है उसकी सबसे अच्छी मेडिसिन है खजूर पिंड खजूर खजूर को छोड़ जोड़े टुकड़ों में काते हैं फिर दूद में डालके उसको खूब उबाले हुए दूद को पी है सोने के पहले और जो खजूर है वो चबाके का दो खजूर एक दिन में लेना परियात है ये पेड़ बलने ले लेंगे तो ठीक हो जाएगे इसी पिंड खजूर से बच्चों की भी समस्या हल हो जाती है जो रात को विस्तर में पेशाफ करते हैं खजूर को पिंड खजूर भी कहते हैं और ये खजूर है चुवारा है सूखे रूप में मिलता है तो दोनों में से कुछ भी इस्तिमाल कर सेख़ा है प्रोस्टेट में भी यही काम आएगा जो बार बार आप मुझे पूछ रहे हैं प्रोस्टेट की प्रोब्लम जिनको भी है इलांजमेंट हुआ है उनके लिए भी आप ये खजूर की विवस्ता कर दीजे और बिलकुर देखे रिजर्ट क्या है